हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो 10 मिनट का समय आपके पास और टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। तो जो भी आपका स्कोर रहे लास्ट में कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि कितने प्रश्न आपने सही किए हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा सारे के सारे और शेयर कर दीजिए ताकि सौ टेस्ट का हमारा टारगेट है वो जल्दी से कंप्लीट हो उसके एग्जाम से पहले पहले। रिवीजन करने के लिए अगर आप चाहते हैं कि पीडीएफ लें तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिलेगी, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से। सारी पीडीएफ आज तक जितने भी हमारे टेस्ट हुए हैं या जितने भी होने वाले हैं, सारी पीडीएफ आपको यहीं पर टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो करें शुरुआत, देखते हैं आज का आपका स्कोर क्या है। पहला है कि कृषि से संबंधित एक शब्द होता है ओरना। ओरना का मतलब क्या होता है? ओरना का मतलब होता है कि हल के साथ बीज की बुआई करना, हल के साथ बीज बुआई, यानी एक आपका सही है। अगला कि पीला पोमचा क्या काम आता है? सिंपल सा प्यारा सा क्वेश्चन हालांकि आया हुआ है, ओढ़ने के लिए काम आता है, ओढ़ने के लिए बी आपका ठीक है। अगला है कि कादरी संस्थान कहाँ पर बनी हुई है? कादरी संस्था कहाँ पर है? जोधपुर में है। कादरी संस्था रूपायन जोधपुर में है, एक आपका सही है। अगला है कि निम्बारक संप्रदाय की प्रधान पीठ राजस्थान में कहाँ पर बनी हुई है? प्रधान पीठ है सलीमाबाद में, और सलीमाबाद आता है अजमेर जिले में, परशुराम जी ने इसकी स्थापना की थी। अगला है कि हलसोटी किसे कहते हैं राजस्थान में भी? हलसोटी होता है कि वर्षा से पहले खेत को तैयार करना, वर्षा से पहले खेत को तैयार करना हलसोटी कहलाता है। अगला है कि शेखावाटी क्षेत्र में दुल्हन की विदाई पर उसकी माँ बहनों के द्वारा उनकी याद में गाए जाने वाला लोकगीत क्या कहलाता है? तो बधावा कहते हैं, ओलियो गीत कह दीजिए, ओलियो वैसे तो किसी की याद के लिए है, एक आपका सही है। अगला है कि राजस्थान में नहरों से सिंचाई सर्वाधिक किस जिले में होती है? नहरों से सबसे ज़्यादा होती है श्री गंगानगर जिले में, तालाब से सबसे ज़्यादा होती है भीलवाड़ा जिले में, और कुएं नलकूप से ज़्यादा होती है जयपुर जिले में। अगला है कि घोड़ा जीरा किस फसल का दूसरा नाम यानी स्थानीय नाम है? तो घोड़ा जीरा कहते हैं इसबगोल को, एक आपका सही है। अगला है कि राजस्थान के किस झील में सौर वेधशाला है? तो फतेह सागर झील उदयपुर, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। और अगला है कि प्लास्टिक मनी से क्या तात्पर्य है? प्लास्टिक मनी यानी क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड एक आपका सही है। अगला है कि मेवाड़ क्षेत्र में वृक्षों के फूलों का उपयोग देसी शराब बनाने के लिए किया जाता है, किस वृक्ष का यूज करते हैं? महुआ का शराब बनाने के लिए, बी आपका सही है। अगला कि भारत की पहली आदिवासी महिला राज्यपाल कौन रही थी? तो श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, यानी बी आपका सही है। अगला कि राजस्थान के किस मेले को आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है? वागड़ का कुंभ कह दीजिए, आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला कह सकते हैं, मृत आत्माओं का मुक्ति धाम कह सकते हैं, बनेश्वर मेला जो कि डूंगरपुर में बढ़ता है। अगला है कि किस महाद्वीप में सरीसृप नहीं पाए जाते? तो अंटार्कटिक में, अंटार्कटिका में, डी आपका ठीक है। अगला है कि चेतक परियोजना किससे संबंधित है? और ये सीमा सड़क संगठन से, डी आपका सही है।
अगला है कि निम्न में से गाय की कौन सी नस्ल मालानी नस्ल के नाम से भी जानी जाती है? थारपारकर नस्ल जो पश्चिमी राजस्थान में, खासतौर से बाड़मेर जैसलमेर वाले एरिया में, और मलीनाथ पशु मेला जो लगता है बाड़मेर में, उसमें सर्वाधिक क्रय विक्रय इसी नस्ल का होता है। अगला है कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक अहमियत निम्न में से किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा प्रदान की गई थी? पंचायतों को संवैधानिक दर्जा तेरहवें संविधान संशोधन के द्वारा, बी आपका सही है। अगला है कि निम्न में से किस प्रजाति मूलतः रेगिस्तान से संबंधित नहीं है? तो रोहिड़ा तो है, फोगबी है, खेजड़ी मैन है, ढाक नहीं है, सी आपका सही है। अगला है कि कृषि से संबंधित एक शब्द होता है नीनान। नीनान का मतलब होता है निराई गुड़ाई करना, यानी एक आपका सही है। अगला है कि निम्न में से सर्वाधिक फ्लोराइड प्रभावित राज्य कौन सा है? फ्लोराइड से प्रभावित राज्य राजस्थान है, एक आपका सही है। और अगला है कि महाभिनिष्क्रमण किसके जीवन के से संबंधित घटना है? ये महात्मा बुद्ध जी से संबंधित है महाभिनिष्क्रमण, गृह त्याग की घटना। अगला है कि मिशन इंद्रधनुष राजस्थान के दौरान निम्न में से किस हेतु प्रारंभ किया गया था? मिशन इंद्रधनुष है संपूर्ण टीकाकरण अभियान, अभी इसका संस्करण तीन पॉइंट जीरो शुरू किया गया था। अगला है कि हाल ही में किस देश का पहला डिजिटल राज्य घोषित हुआ है? पहला डिजिटल राज्य बना है केरल, यानी सी आपका सही है। अगला है कि विद्यार्थी दिवस किस तारीख को मनाते हैं? तो ये पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है, एक आपका सही है। और अगला है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का तीसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? जैसलमेर, बाड़मेर और बीकानेर, यानी सी हो जाएगा आपका सही आंसर। अगला है कि मुंशी रानी की छतरी कहाँ पर बनी हुई है? मुंशी रानी की छतरी है अलवर में। कितने खम्भों की है ये आप कमेंट करके बताएंगे। अगला है कि सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व मुख्यतः किस प्रजाति के संरक्षण के लिए है? सुंधा माता ये जालोर में है, ठीक है, भालू अभ्यारण्य है यहाँ पर, भालू के लिए प्रसिद्ध है, पहला रोपवे भी यहीं पर है। अगला है कि घड़मोर पक्षी निम्न में से किस जिले में मुख्यतः देखा जा सकता है? तो ये प्रतापगढ़ में, सीता माता अभ्यारण्य भी है वहां पर, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला है कि सांडा यानी स्पाइनी टेल्स लिजार्ड निम्न में से कहाँ बहुतायत में पाया जाता है? और ये ताल छापर में, ठीक है, ताल छापर चूरू में है, जहां पर कृष्ण मृग देखने को मिलते हैं, सी आपका सही है। अगला है कि निम्न में से भिन्न क्या है? नदियां देर की है, वाकल नदी, मानसी नदी, सोम नदी, ये तो आप जानते हैं तीनों, तो ब्रह्मपुत्र अलग हो गई, ब्रह्मपुत्र अलग है, डी आपका सही है। अगला है कि नर्मदा नदी का पानी नहर के द्वारा राजस्थान के किस जिले तक पहुंचाया जाता है? बाड़मेर जालोर में है राजस्थान में, बाड़मेर और जालोर दोनों ही याद रखिए, बी आपका सही है। अगला है कि हल्दी घाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणा के सैनिकों के साथ साथ दोनों पक्षों में दिन में हाथियों ने लड़ाई की थी, वीरता दिखाई थी। हाथियों के नाम बताने कौन कौन से? तो लूणा राम लूणा था, राम प्रसाद था, गजमुख था, गजराज था, ठीक है, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा।
अगला है कि निम्न में से किस रचना में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है, जो 1303 का था, पहला साका हुआ था, और खजान उल फतूह में डी हो जाएगा राइट आंसर। अगला है कि कर्नल जेम्स टोड ने राठौड़ों का यूलिसेस किसे कहा है? मारवाड़ का अणबिंदिया मोती वीर दुर्गादास राठौड़ को, सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला है कि हुंजा नामक घोड़ा किसका था? हुंजा नामक घोड़ा था बूंदी के शासक से उमेश सिंह जी, यानी बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगले कि कछवाहा राजवंश के संरक्षण में लॉन्ग टेबल का अनुवाद विभाग सारणी के रूप में किया गया था और इसके अनुवादकर्ता कौन रहे थे? अनुवाद किसने किया था? विद्याधर जी ने किया था, बी आपका सही है। अगला कि प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र के रचयिता कौन है? हीरालाल शास्त्री जी हैं। इन्होंने गीत भी लिखा था परले प्रतीक्षा नमो नमो, तो वो भी आप साथ में याद रखिए। अगला कि राजस्थान की मानक बोली के रूप में कौन सी बोली प्रसिद्ध है? मानक बोली मारवाड़ी, आप सबसे ज़्यादा भूभाग में बोले जाने वाली सबसे प्राचीन बोली, मून बोली, मूल बोली, मानक बोली या फिर पश्चिमी राजस्थान की प्रधान बोली कह दीजिए। अगला कि प्रशासनिक कार्यों में हिंदी भाषा का प्रयोग को अनिवार्य करने के लिए राजस्थान राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था? राजस्थान राजभाषा अधिनियम हुआ था 1967 में, सी आपका सही है। अगला कि दादू पंथ का अधिकांश साहित्य है वो किस बोली में है? दादू पंथ का ढूंढाड़ी में है। दादू पंथ दादू दयाल जी, जिन्हें राजस्थान का कबीर कहते हैं। अगला है कि राजस्थान में शैव को मानने वाली रियासत कौन सी? शैव मत को, यानी जिसमें शिव जी की पूजा होती है, तो कौन सी रियासत मानती थी? जोधपुर रियासत। और वहीं पर हमें नाथ संप्रदाय का महामंदिर बना हुआ है, महामंदिर भी वहीं पर बना हुआ है, तो राइट आंसर आपका बी है। अगला है कि राजस्थान में संकरिया नृत्य किस से संबंधित है? संकरिया नृत्य होता है कालबेलियों में, बाईपास यानी बागड़िया नृत्य है, संकरिया नृत्य, पणिहारी नृत्य, इंडोनी नृत्य। और अगला है कि समुद्र लहर नाम का लहरिया कहाँ रंगा जाता है? समुद्र लहर नामक लहरिया जो है ये राजस्थान में जयपुर का प्रसिद्ध है। राइट आंसर आपका एक नंबर। अगला है कि राजस्थान किस ताप कटिबंध में आता है? तो राजस्थान आता है उष्ण शीतोष्ण कटिबंध में, यानी बी आपका सही आंसर है जी, बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला है कि राजस्थान में 2011 में महिला साक्षरता दर कितनी रही थी? महिला साक्षरता है बावन पॉइंट दो। आप पुरुष साक्षरता बता दीजिए कमेंट करके कितनी है। अगला है कि दो कोड दे रखे हैं, बताना है। कथन वन है कि ग्रामीण राजस्थान में बायोगैस ऊर्जा का उत्तम स्रोत है। कारण क्या है? कारण है कि राजस्थान में बहुत अधिक संख्या में घरेलू मवेशी पाए जाते हैं। आपको बताना है कि कारण कथन में से कौन सा सही है। तो दोनों बात सही है, कारण भी सही है और कथन भी सही है, और कारण कथन की सही वाक्य व्याख्या भी कर रहा है, स्पष्टीकरण भी कर रहा है, यानी बी हो जाएगा सही है। अगला है कि औद्योगिक विकास संवर्धन हेतु राजस्थान में से निम्न संस्था अधिक सक्रिय है, कौन सी संस्था ज़्यादा सक्रिय है? तो रीको संस्था एक आपका सही।
अगला है कि रूपाधाय का संबंध जोधपुर के किस महाराज से रहा था? ये जसवंत सिंह और बाद में उनके बेटे अजीत सिंह हुए थे। अगला है कि पुष्कर में ब्रह्मा जी के अतिरिक्त राजस्थान में ही उनका दूसरा मंदिर कहाँ पर है? एक तो पुष्कर अजमेर में ब्रह्मा जी का मंदिर है, फिर आसोतरा बाड़मेर में बना हुआ है, एक आपका सही। अगला है कि जैसलमेर के भाटी राजपूत किस देवी की पूजा करते हैं? भाटी राजपूत जो हैं ये आवड़ माता की पूजा करते हैं, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो आप लोगों ने कितने सही किए हैं, आपका स्कोर क्या है कमेंट करके आप ज़रूर बताएं पचास में से। और रात को डेली आठ बजे हम टॉपिक वाइज लाइव टेस्ट करते हैं और आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान की नदियां, अपवाह तंत्र, तो ज़रूर पढ़ के आएँ। पीडीएफ लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम से, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ यहीं से मिलेगी। जितने भी पुराने वीडियोज़ हैं या जितने भी नए टेस्ट हमारे होने वाले हैं सारे यहीं से आप ले सकते हैं। लाइक शेयर फटाफट एक बार ज़रूर कर दीजिए ताकि सौ टेस्ट का हमारा टारगेट है कि कंप्लीट करना है हमें सौ टेस्ट एग्जाम से पहले पहले, तो वो जल्दी से हम कर पाएँ। और इसके लिए आप लोगों का सहयोग ज़रूरी है कि आप लोग सहयोग करें। चलिए मिलते हैं रात को आठ बजे एक नए टेस्ट के साथ लाइव वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.